एक बार फिर से आपका स्वागत है students हमारे इस यूट्यूब चैनल में। मैं हूं आपका मित्र पाटी सर और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel e learning TV. जी हाँ students, आपने थंबनेल में बिल्कुल सही देखा है, अप्रैल एग्जाम 2022 वाले जो students हैं उनका रिजल्ट फाइनली डिक्लेयर कर दिया गया है। आप बहुत टाइम से मैसेज कर रहे थे, फाइनली आपका रिजल्ट जो है डिक्लेयर कर दिया गया है। अब आप अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं। आज के अपने इस लेक्चर में मेनली हम ये तीन पॉइंट्स कवर करने वाले हैं। सबसे पहले रिजल्ट कैसे चेक करें, मैं आपको रिजल्ट चेक करने का आसान तरीका बताऊंगा। उसके बाद दूसरा पॉइंट है हमारा मार्कशीट कब और कहां से मिलेगी, मैं आपको बताऊंगा आपको मार्कशीट कब और कहां से लेनी है। इसके बाद तीसरा और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है स्टूडेंट, जब आप रिजल्ट चेक करोगे तो आप में से कुछ स्टूडेंट ऐसे हो सकते हैं जिनके रिजल्ट में S Y C, S Y C P, S Y C T, A B, four cross या अथर कोई वर्ड देखने को मिले। तो मैं आपको बताना चाहूंगा आपको चिंता करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, क्योंकि इन सब का सॉल्यूशन है। बस आपको करना क्या है, इस लेक्चर के नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना है, वहां पर हमने इनसे रिलेटेड पूरी कंप्लीट प्लेलिस्ट अपलोड कर रखी है। एक लेक्चर हमने अपलोड कर रखा है, उसमें हमने ये बता रखा है अगर आपके रिजल्ट में ये वर्ड्स आते हैं तो इनका मतलब क्या है और आपको पास होने के लिए क्या करना होगा। एक लेक्चर हमने अपलोड कर रखा है, उसमें हमने बता रखा है अगर आप एक subject या सारे subject में fail हो जाते हैं तो आपको पास होने के लिए क्या करना होगा। इसमें हमने complete process step by step सारी चीजें लाइव डेमो करके दिखा रखी है। उसके बाद हमने एक लेक्चर अपलोड कर रखा है, उसमें हमने बता रखा है अगर आपके रिजल्ट में सारे subject शो नहीं होते हैं तो इसका कारण क्या है और आपको पास होने के लिए क्या करना होगा। उसके बाद हमने एक लेक्चर अपलोड कर रखा है, उसमें हमने बता रखा है अगर आप re checking और री evaluation के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको क्या करना होगा। और एक लेक्चर हमने अपलोड कर रखा है, उसमें हमने बता रखा है कि आप डिजी लॉकर के थ्रू मार्कशीट किस तरीके से डाउनलोड कर सकते हैं, सब कुछ हमने बता रखा है। सभी लेक्चर का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा या फिर आप ऊपर आई बटन पर क्लिक कर कर देख सकते हैं। students होता क्या है, जैसे आपका रिजल्ट आता है आपके रिजल्ट में ये सारे वर्ड्स शो होते हैं या कोई अथर एरर आता है तो आप ये देख के बहुत ज़्यादा घबरा जाते हो। और इसी का फायदा मार्केट में कुछ ऐसे जन हैं जो students के पैसे लूटते हैं वो उठाते हैं, वो क्या करते हैं आपसे ज़्यादा पैसे ले लेते हैं। तो इस बार आपके साथ ये फ्रॉड ना हो इसलिए हमारी टीम ने फैसला किया है, हमारी टीम आपकी प्रॉब्लम का सोल्यूशन खुद करेगी। तो अगर आप हमारी टीम के थ्रू अपनी प्रॉब्लम का सोल्यूशन करवाना चाह रहे हैं तो आपको क्या करना होगा, ये स्क्रीन के ऊपर हमारा बार कोड आपको दिख रहा होगा, ये आपको स्कैन करना है और इस पर आपको हमसे कॉन्टैक्ट करना है, या इसके नीचे आपको ये whatsapp नंबर भी मिल रहा होगा, इस पर आप हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। इस पर आपको हमें अपनी प्रॉब्लम बतानी है, हमारी टीम आपकी प्रॉब्लम का सोल्यूशन करेगी।
और चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर ले, क्योंकि हमारा चैनल आपको Nios का full study material free of cost provide करवाता है। यहाँ पे आपको फ्री कोचिंग क्लास करवाई जाती है, सभी सब्जेक्टों के आपको नोट्स प्रोवाइड करवाए जाते हैं, साथ ही आपको free tma और practicle files भी प्रोवाइड करवाई जाती है। इसलिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। दूसरा बेनिफिट होगा फॉर ऑल updates. हमारे चैनल पे आपको Nios की सारी अपडेट मिलती है। एग्जाम होने तक कोई भी अपडेट आती है, आपकी एग्जाम की डेट शीट आती है, आपके एग्जाम कैंसिल होते हैं, कुछ भी होता है, हमारा चैनल सबसे पहले आपको इन्फॉर्म कर देगा। तीसरा बेनिफिट होगा फॉर sycp। sycp क्या होता है? करियर काउंसलिंग प्रोग्राम। हमारा चैनल हर साल रिजल्ट के बाद करियर काउंसलिंग प्रोग्राम चलाता है, जिसमें हम आपके करियर रिलेटेड सारे डाउट क्लियर करते हैं। जैसे आप गवर्नमेंट जॉब के फॉर्म किस तरीके से फिल कर सकते हैं, आप एडमिशन फॉर्म किस तरीके से फिल कर सकते हैं, सब कुछ हम बताते हैं। इसलिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले। उम्मीद है आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा, बेल आइकन भी प्रेस कर दिया होगा। चलिए मैं अब आपका ज्यादा समय बर्बाद नहीं करूंगा, लेक्चर को शुरू करते हैं। तो हमारा सबसे पहला पॉइंट है रिजल्ट कैसे चेक करें। तो मैं आपको बताना चाहूंगा, आपको इस लेक्चर के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इस तरीके से एक लिंक मिलेगा, उस लिंक के ऊपर आपको क्लिक करना है। लिंक पर क्लिक करने के साथ ही आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस खुल के आ जाएगा। यहां आपको क्या करना है, यहां पर सबसे पहले आपको अपना 12 डिजिट का एनरोलमेंट नंबर आपको डाल देना है। एनरोलमेंट नंबर आपको आपके आई कार्ड पे मिल जाएगा। उसके बाद नीचे आप ये कैप्चा कोड देख रहे होंगे, ये बिल्कुल सही तरीके से आपको फिल कर देना है। और उसके बाद यहाँ पे सबमिट पे आपको क्लिक करना है। सबमिट पे क्लिक करने के साथ ही आपका रिजल्ट जो है वो आपके सामने इस तरीके से शो होने लग जाएगा। स्टूडेंट क्या होता है, कुछ स्टूडेंट के शो नहीं होता, तो इसका कारण क्या होता है? इसका कारण ये होता है कि एक साथ जब बहुत सारे स्टूडेंट वेबसाइट के ऊपर पहुंचते हैं तो वेबसाइट क्रैश हो जाती है। इस केस में आपको क्या करना है, कुछ टाइम आपको वेट करना है, उसके बाद आपको चेक करना है, उसके बाद आपका रिजल्ट शो होने लग जाएगा। और लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट भी करना चाहूंगा। रिक्वेस्ट क्या है, भले ही आप हमारे इस लेक्चर को लाइक ना करें, पर अपने सभी फ्रेंड्स में इस लेक्चर को शेयर जरूर कर दें, क्योंकि हमने मार्केट में ऐसे बहुत सारे जने देखे, जैसा कि हमने आपको लेक्चर की शुरुआत में बताया है, जैसे ही आपका रिजल्ट आता है आप रिजल्ट देख के बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हो। रिजल्ट में कुछ ऐसे वर्ड्स आते हैं जिन्हें देख के आप परेशान हो जाते हो, और मार्केट में कुछ ऐसे जने हैं जो इसी बात का फ़ायदा उठाते हैं। वो क्या करते हैं, वो आपसे पैसे लूटते हैं। तो आपके फ्रेंड के पैसे बर्बाद ना हो, वो इन फ्रॉडों के चक्कर में ना पड़े, इसलिए आपको अपने सभी फ्रेंड्स में इस लेक्चर को शेयर कर देना है। उम्मीद है आप हमारी ये छोटी सी रिक्वेस्ट मानेंगे, क्योंकि हमारे इस इंस्टीट्यूट का मोटिव ही आपको free of cost quality education provide करवाना और इन फ्रॉडों से आपको बचाना। तो चलिए हम अपने इस लेक्चर के सेकंड पॉइंट पर चलते हैं। इसके बाद हमारा अगला पॉइंट है मार्कशीट हमें कब और कहां से मिलेगी। तो मैं आपको यहाँ क्लियर एंड कट बताना चाहूंगा, you can take your marksheet from your study centre after one month of your result. यानी जिस दिन आपका रिजल्ट डिक्लेयर होता है उसके एक महीने बाद आप अपने स्टडी सेंटर से अपनी मार्कशीट ले सकते हैं। कुछ रूरल एरियाज होते हैं वहां पर थोड़ा ज़्यादा टाइम लग सकता है, यानी एक से डेढ़ महीने में आपकी मार्कशीट जो है वो आपके स्टडी सेंटर पे आ जाती है, आप वहां से ले सकते हैं। तो उम्मीद है आपको समझ आ गया होगा कि आपको मार्कशीट किस तरीके से लेनी है। तो इसी के साथ हमारे आज के इस लेक्चर के सारे पॉइंट्स यहीं पर कंप्लीट होते हैं।
इससे रिलेटेड या Nios से रिलेटेड कोई भी डाउट है, कोई भी, तो आप बेझिझक कमेंट बॉक्स में उनसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। हमारी टीम हर कमेंट और मैसेज का रिप्लाई करती है, इस बात का प्रूफ आपको कमेंट बॉक्स देखकर ही मिल जाएगा। और रिजल्ट एरर्स के ऊपर हमने पूरी कंप्लीट प्लेलिस्ट अपलोड कर रखी है, उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, या फिर आप ऊपर आई बटन पर क्लिक कर कर भी देख सकते हैं। वो देखने के बाद आपकी सारी प्रॉब्लम का सोल्यूशन हो जाएगा, या आप हमारी टीम के थ्रू भी करवा सकते हैं। अगर आप हमारी टीम के थ्रू करवाना चाह रहे हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारा whatsapp नंबर मिल रहा होगा, उस पर आप हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। और जाते जाते अगर चैनल पर नए थे तो चैनल को subscribe भी कर ले, तो उम्मीद है आपने चैनल को subscribe कर लिया होगा और बेल आइकन भी प्रेस कर दिया होगा। तो चलिए मिलते हैं अगले लेक्चर में।